नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर चक्षू अक्सर हमारी OPD में कुछ ऐसे लोग मिल जाते हैं जो बिमार तो है या उनके घर के कोई ऐसा विक्ति है जो बिमार है लेकिन वो बिमारी से जादा बिमारी को लेकर टेंशन में परिशान है और उस टेंशन के चक्कर में उनका दिमाग 2400 घंटे सिर्फ बिमारी के बारे में लक्षन के जानने के बारे में दवाई जानने के बारे में इलाज जानने के बारे में बढ़िया डॉक्टर ढूनने के बारे में घूमता चला जाता है और ऐसे लोग अपने जीवन को अपने समय को इतना जादा परिशान कर देते हैं खुद को सिर्फ इन सभी बातों के बारे में सोच सोच कर कि वो खुद एक अलग बिमारी के मरीज बन जाते हैं जिसको हुन बोलते हैं health anxiety और कोरोना के बाद से ना हमें ऐसे patients बहुत देखने को मिलते हैं तो अगर आप या आपके घर में कोई वेक्ती health anxiety से जूज रहा है और आप उसकी मदद करना चाहते हैं तो आपसे request है आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखेंगे तो सबसे पहले चर्जा कर लेते हैं इस वीडियो में कि ये health anxiety क्या है देखें health anxiety को डॉक्टरी भाषा में बोलते हैं illness anxiety disorder यानि IAD अब इसमें क्या होता है कि मरीज जो है वो हर समय सर्फ बिमारी के बारे में ही सोस्ता चरा जाता है ये एक long term condition है जिसमें severity यानि बिमारी जो है वो तिरे-दिरे करके बढ़ती चली जाती है इसमें मरीज को ऐसा लगता है अक्सर स्टेशने को मिलता है कि उसे ऐसा लगता है कि छोटी मोटी जो तकलीफ है ना वो भी उसे बहुत ज़दा बड़ी दिखाई देती है दूसरे की तकलीफ बहुत जल्दी महसूस होने लग जाती है और 24 घंटे सिर्फ बिमारी इलाज और डॉक्टर के बारे में ही उसका दिमाग चलता रहता है तो जब ऐसे आपको लक्षन मिलने लग जाएं या इस तरह की कंडिशन आपो किसी में दिखाई दे तो हम उस मरीज को बोलते हैं इस बिमारी की सबसे वड़ी खासियत यह है कि मरीज को कोई भी बिमारी क्यों ना हो अगर यह इल्नेस इंग्जाइटी डिसोर्डर या हेल्थ इंग्जाइटी साथ में मिक्स हो गई तो समझ लो आपको मरीज के जो असली लक्षण है ना वो देखने को नहीं मिलेंगे और हमेशा उसके लक्षण नॉर्मल से जो उसकी इंटेंसिटी है ना उससे जादा में ही देखने को मिलेंगे इसलिए कई बार सही दवा सेट नहीं कर पाते डॉक्टर और मरीज का ठीक से इलाज भी नहीं हो पाता कई बार इसी वज़े से मरीज सही दवा खाने के बाद ठीक नहीं हो पाता इसलिए सबसे पहले आपको समझना जरूरी है कि इस बिमारी के वास्तविक लक्षन, डीटेल में क्या होते हैं तो जब आप लक्षनों के बारे में चलजा करेंगे ना हेल्थ एंग्जाइटी के तो आपको समझ में आएगा कि जो ऐसा पेशेंट है ना उनके दिमाग में सिर्फ एक बात घुस जाती है फीड हो जाती है कि भाईया हम बहुत बिमार है और जो हमारी बिमारी है ना वो ऐसी है जो या तो ठीक नहीं हो सकती या हम इस बिमारी में बचेंगे नहीं या इस बिमारी का जो इलाज हो रहा है वो इलाज ठीक नहीं हो रहा है इस वज़े से 24 गंटे उनके धिमार्ग में सिर्फ एक बाद चलती है कि हम कैसे अपनी बिमारी को शरीर से दूर कर पाएं किस डॉक्टर को दिखा पाएं कौन सा डॉक्टर बेटर है कौन सी दवाई बेटर है कौन सा इलाज बेटर है कौन सी पैथी बेटर है कि अलोपेथी बढ़िया है, होमेपेथी बढ़िया है, आवेवेथ बढ़िया है, युनानी बढ़िया है, ठीक है, किसी वैद को दिखा लें, किसी नाड़ी बिशेश शग्योत को दिखा लें, किसी रेकी मास्टर या रेकी हीलर को दिखा लें, मैगनेट थेरपी करा लें, एक्यू प्रेशर करा लें, एक्यू पंचर करा लें, योगा करा लें, ठीक है, तो उनका दिमाग हर तरह से सिफ एक चीज में चलता है, कि भईया मैं ठीक हो जाओं, ये बिमारी मेरी चली जाए, चाहे वो बिमारी चोटी हो, चाहे वो बिमारी बड़ी हो, ऐसे में कई बार म इसको डॉक्टर के पास लेके जाएंगे, दॉक्टर से बात करेगा, वो पहले सारा अपना इंटरनेट का ग्ञान देदेगा, ठीक, और ग्जान देने के बाद धुर्ष से समझाएगा की नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, रिपोर्ट करा लेगा, और रिपोर्ट कराने के लिए DR को बात धिकर देगा कि नहीं नहीं करा लो आप करा लो ये भी गिरालो । करा भी लेंगे रिपोर्ट नौर्मल भी आ जाएंगे फिर भी वह संतुष्ट नहीं होगा कि भई बेकार यह सई जांचे नहीं करा रहा है एक काम करो किसी और को रिखा लेते हैं तो ऐसे कंडिशन में डॉक्टर के दौरा दी गई सात्मना डॉक्टर के दौरा बताया गया ग्यान उसे बेकार लगता है उसे लगता है जो दवाई वो खा रहा है उस दवाई को खाने से भी संतुष्टी नहीं मिलती कि यार इस दवाई से मुझे फायदा नहीं हो रहा है मेरे लक्षन ठीक नहीं हो रहे है क्यों क्योंकि उसे अपनी बिमारी की इंटेंसिटी नॉर्मल मरीज के मुकाबले जादा बड़ी हुई महसूस होने लग जाती है और इसी वजह से आप जब भी उससे देखेंगे ना वो यूट्यूब खोलेगा वो पूशिश करता है कि यह ऐसा तो नहीं इसे ठीक नहीं चक्कर में मैं यह खा लूँ और बिमार हो जाऊं ठीक है और सबसे बड़ी बात यह है कि वो इतना सारा ग्याने खटा कर लेता है ना कि उससे दूसरे के दौरा दिया गया कोई भी सांत होना का भाव कोई भी बताई के इस इस चाई कोई भी बताई गई दवाई या कोई भी उसके लिए करवाया गया टेस्ट उसे बेकार फील होता है और वह सिर्फ और इसी चीजों को लेकर बैचैन रहता है कई बार इसी वज़ते मरीश को रात-रात भर नीन भी नहीं आती है और दवाई खाने के वो आपका कोई मित्र हो सकता है, वो आपका कोई well-wisher हो सकता है, कोई educated person हो सकता है, कोई medical professional हो सकता है, या फिर कोई expert counselor भी हो सकता है, जिसके उपर भी मरीज को trust हो, जिसके उपर भी उस health anxiety वाले patient को belief हो, सिर्फ वही उसकी best counseling कर सकता है, जब तक patient का, यानि health anxiety से जड़े मरीज का counselor के संग में एक touch नहीं बनेगा, तब तक उसकी health anxiety control नहीं होगी, यहाँ पर कुछ दवाईया है, जो बहुत भेतरीन काम करती हैं, और हम इस वीडियो में अब आगे उन्ही best दवाईयों के उपर चर्चा करेंगे, तो यहाँ पर जो पहली दवाई है, जो बहुत important है, और बहुत सारे मरीजों की help करती है, उसका नाम है rescue remedy 30, अब यह जैसे ही suddenly, आपके साथ कोई ऐसी miss happening हो जाए, कि आपको वो बिमारी का डर अपने अंदर बैठ जाए, क्योंगी आज पास कोई विक्ती expire हो गया हो, और आपके अंदर भी वैसे ही लक्षन हलके फुल के दिखें, या पहले से थे, और आपके अंदर वो भै बैठ गया, और ऐसे में आपको भै बहुत परिशान कर रहा है, वो डर परिशान कर रहा है, तो अगर मरीज के अंदर कोई सड़न भै बैठ जाएगा, सड़न डर बैठ जाएगा, जिससे ही विएसे मरीज को anxiety attack आ जाए, panic disorder हो जाए, तो वहाँ पर SQ remedy फॉरन अगर आप 15-15 मिनिट पर दो बून दवा, दो चम्मच पानी में डाल कर मरीज को अगर लगातार दे देंगे, 15 मिनिट पर दे सकते हैं, आदे घंटे पर दे सकते हैं, पांच खुराग में आपका patient stable हो जाएगा, अब यहाँ जो दूसरी दवा है वो बहुत इंपोर्टन है, दिमागी तौर पर मरीज इतना बेचैन है लेकिन शायद रिक तौर पर इतना कमजोर है कि उससे हिल नहीं मिल रहा है, पर दिमाग चलाता जा रहा है, बेट पर लेटा है, अल्रेड़ी बिमार है, बिमारी के बारे में जानता है डॉक्टर से मिल चुका है लेकिन अब उसके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ बिमारी का कीड़ा घुज गया है अब वो खोज रहा है कि भई दो चीजे होंगी या तो उसे महसूस हो जाएगा कि भई मुझे फायदा नहीं होगा या फिर उसे जा कर सकता हूं और किसे दिखा सकता हूं और कौनसे डॉक्टर से मिल सकता हूं बेस्ट क्या है मेरे बेस्ट डॉक्टर कौन है बेस्ट ट्रीटमेंट क्या है बेस्ट पैथी कौन सी है बेस्ट जगह कौन सी है जहां पर मेरा इलाज हो सकता है और अगर आपको लगे कि ऐसे पे को सिर्फ सो चने कीवज़े से विमारी बढ़नी लग जाए उसके बाद इस सिम्टम आये लग जाए किया लग जाए अभार वार पानी परने के इच्छा ao पर अगर बहुत समय से आप अपने मुरीज को ऐसा ही बेचैन देख रहे हैं और आप ये भी देख रहे हैं कि वो बिमार ना पड़े, कोई और उसके घर में बिमार ना पड़े, इसलिए वो इतनी सफाई करवाएगा, इतना precaution रखेगा, इतना ध्यान रखेगा, कि उसे डर ह है कि भई अब बिमार नहीं पड़ना दुबारा, तो यहां पर लॉंग टम वाले पेशेंट्स के लिए जो suited जो potency है, वो है 30 potency, आसने के अलबम 30, सुबह शाम, दो बूम दवा, दो चमश पानी में डाल कर, 45 दिन तक आप पेशेंट को regular देंगे, तो पेशेंट के अंदर की भी ऐसा विक्ति था, जिसे कोई बिमारी थी, और वो उस बिमारी से आप उसे नहीं बचा पाए, आपने पुर्जोर कोशिश करी, लेकिन आप उस विक्ति को अब उसकी बिमारी में नहीं बचा पाए, तो वो जो feeling है ना, जो आपके अंदर रह जाएगी, कि काश हम ये कर लेते, इससे हमारा मरीज ठीक हो जाता, काश हम वो भी कर लेते, उससे हमारा मरीज ठीक हो जाता, और अब अगर आपके अंदर कुछ एकाद लक्षन महसूस हो रहे हैं, और बहुत समय से आपके अंदर अब ये घवराहट पैदा हो गई है, ठीक है, कि भई, मुझे ये इलाज और डॉक्टर से संबंदे चीजें जानने में बड़ा इंट्रेस्ट आ गया है, ताकि मेरे घर में कोई और बिमार ना हो जाए, मैं अपने घर में किसी और को ना खो दूँ, और वो जिसे मैं खो चुका हूँ, वो क्यूं खोया मैंने, उस बात को लेकर उस मरीज को बड़ा ही गुस्सा आये अपने उपर, कि अगर मैं तब ये कर लेता, तो मेरे पास वो विक्ती वापस जिन्दा होता, तो जब ऐसी कंडीशन में आपको कोई विक्ती दिखाई दे, और उसको बहुत ज़दा जिद्दी हो वो, बहुत ज़दा चर्चरा हो, उसे सोचने से उसकी तकलीफ बढ़ रही हो, और वो बार-बार बेचैन हो रहा हो, उसके दिमाग में सिर्फ बिमारी, दवा, डॉक्टर, इलाज, और सिर्फ ये इस वज़े से घूम रहा है ताकि कोई और बिमार ना पढ़ जाए, मैं बिमार ना पढ़ जाओ, और जो पहले किसी और के स साथ हुआ, जिसे मैंने खो दिया, ऐसा किसी और के साथ ना हो जाए, तो जब ऐसा वेक्ति आपको मिले, तो उसके लिए ऐसे नाइटरिक एक बहुत बढ़िया दवा है, ऐसी कंडिशन में उसे ऐसे नाइटरिक 30, दो बून दवा, दो चमच पानी में डाल कर, सुबह, शा हैं, छोटी से छोटी चीज परिशान कर दिती है, तेज रोशनी, तेज आवाज, किसी का टोकना, किसी का बोलना, अगर कोई break लग जाए, सडनली तो परिशान है, अगर सडनली कोई सामने आ जाए, तो परिशान है, जब तक बिमार नहीं रहेंगे, तो तक चाहते हैं कि भ पर इने लगेगा भाई अब हमसे होने वाले नहीं है कोई डॉक्टर हमें सही नहीं कर सकता सारे डॉक्टर बेकार है सारे इलाज हमने ढूल लिया है इसका इलाज नहीं है यह परिशानी तो आगे बढ़नी है और जिंदगी लगने लग जाएगी इनको बोज ऐसा मरीज मिले फॉस्फॉरस 200 दो बून दवा दो चमबच पानी में डाल कर दिन में एक बार अगर पेशेंट को दे दें 21 दिन तक रेगुलरली दें वो पेशेंट मेंटली बहुत काम हो जाएगा और यहाँ पर उसकी हल्थ एंग्जाइटी में बहुत बढ़िया रिलीफ आने लग और कोई भी डॉक्टर ऐसे वरीज को ठीक कर बाने में बड़ा असक्षम हो जाता है यहाँ पर फॉस्फॉरस इसी लिए एक लाजवाब दवा साबित हो जाती है अब जो यहाँ पर पांच भी दवा है वो सबसे इंपोर्टन है और वो दवा यह का नाम है एकोनाइट यह उन पेशिंट की दवा है जब बेचैनी खौफ में कनवर्ट हो जाए और जब वो खौफ आ जाए बिमारी को लेकर कि भाई अब मैं नहीं बचूँगा अब मैं मरने वाला हूँ यह बिमारी मुझे लेकर जाएगी और मरीज कहने लग जाए कि भाई मैं इस दिन इस घड़ हो जाए मिजरेबल मतलब ऐसी हो जाए बिल्कुल जिस के ऊपर आपको लगे कि तरस आ जाए तो यहां पर एकोनाइट ऐसे पेशिंट के लिए इमेडियेट देने वाली दवा है जब भी आप किसी ऐसे मरीज को एकोनाइट देना चाहें तो एकोनाइट 200 दो बून दवा द आगे नहीं बढ़ेगी यह दवा बहुत काम आती है जब कोई हार्ट पेशेंट आपको मिल जाए जिसको सडन पहले हार्ट टैक आ चुका हो और अभी भी वैसी सिम्टम आये हो या फिर उसका SPO2 लेवल डाउन हो गया हो और फिर दुबारा वो सोच के अपना SPO2 डाउन कर आते हैं जो दवाईयां बता ही हैं उन्हें इस्तमाल जरूर करें फाइदा मिले कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं पहले कभी करा हो और रिजर्ट मिले हो तो भी जरूर बताएं अगर आप खुद मदद नहीं कर पा रहे हैं मरीज की मेरी मदद की आवश्रकता है WhatsApp पर मेर स्टाफ से संपर करें मेरा अपॉइंटमेंट मिलेगा मैं आपसे बात जरूर करूंगा पूरी कोशिश करेंगे आपके पेशन को ठीक कर पाएं इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मेई तरफ से नमस्कार थैंक यू एंड जैहिद